दोस्तों, आज हम जानेंगे allotment letter कैसे निकालते हैं फार्मेसी के लिए। Allotment letter pharmacy MP students के लिए। इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक web D T M P online पे जाएंगे, D T M P online. उसके बाद आपको फर्स्ट लिंक दिख रही होगी, उस पर क्लिक कर दीजिएगा, go for counselling. Go for counselling पर जाने के बाद आप यहाँ अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए, हिंदी और इंग्लिश। उसके बाद आप अपना कोर्स सेलेक्ट कर लीजिए, कोर्स में ग्रेजुएशन, उसके बाद bachelor and diploma of pharmacy. यहाँ पर आपको दिख रहा होगा अप्लाई फॉर counselling, इस पर क्लिक कर दीजिए। counselling पर क्लिक करने के बाद आपको जैसा दिख रहा होगा, जो फर्स्ट राउंड का रजिस्ट्रेशन था वो 18 अगस्त से स्टार्ट हुआ था, 31 अगस्त को ख़त्म हो गया था, और जिसकी कॉमन मेरिट लिस्ट आई थी वो 4 सितंबर को आई थी, थी। और जो इसका Print Allotment Letter की डेट है वो 7 सितंबर से 15 अगस्त 15 सितंबर तक है। इसका मतलब जो हमें अलॉटमेंट मिला है जो College, उसको हम 7 सितंबर से 15 सितंबर से पहले हमें College जाना होगा, और College जाने के बाद हमें अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं वहाँ पर और अपना एडमिशन कंफर्म करना है। तो हम यहाँ क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ हमसे एप्लीकेशन नंबर बोल रहे हैं, तो ये हमारा जो भी एप्लीकेशन नंबर है वो हमने एंटर कर दिया। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, ये हमारी डेट ऑफ बर्थ हमने एंटर कर दिया। उसके बाद ये जो रिज़ल्ट है हमारा Round 1 के लिए, तो हमने फर्स्ट राउंड पर क्लिक कर दिया और ये जो आपने पासवर्ड बनाया था वो आप अपना पासवर्ड डाल दीजिए। उसके बाद सिक्स प्लस थ्री नाइन, और यहाँ पर आपको गेट डिटेल्स पर क्लिक करना है। गेट डिटेल्स, गेट डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा दिख रहा होगा जहाँ पर आपकी डिटेल्स होगी, उसको एक बार आप कंफर्म कर लीजिए। अपना applicant name, gender, father's name, date of birth and domicile and mother's name, ये कंफर्म करने के बाद अपनी फ़ोटो आप मैच कर लीजिए। उसके बाद आपको व्यू अलॉटमेंट पर क्लिक कर देना है। व्यू अलॉटमेंट पर क्लिक करने के बाद आपका जो भी, अ, सीट Allotment Letter होगा फर्स्ट राउंड का, वो आपके पास आ जाएगा। यहाँ पर आपकी सेम डिटेल्स शो कर रही होगी और उसके नीचे आपके College अलॉट हुआ है आपका। जैसे मेरे केस में जो इंस्टीट्यूट कोड है 72, Shri Ram institute of technology pharmacy Jabalpur allot हुआ है। ये एक प्राइवेट College है और मेरी जो ब्रांच मैंने चूज़ की थी वो B Pharma थी और जो मेरी कैटेगरी थी ओबीसी, ओबीसी कैटेगरी थी मेल। उसके बाद यह हम अपने सब कुछ पढ़ लेंगे।
उसके बाद यहाँ पर आपको जैसे दिख रहा होगा कि आपको College पर रिपोर्ट करना है, report at the allotted institute as per the counselling schedule. It means कि हमें 15 सितंबर से पहले College में College में जाना है। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि 15 सितंबर से पहले हमें College जाना है, 5 बजे से पहले, तभी आपका जो एडमिशन होगा वो कंफर्म माना जाएगा, अदरवाइज आपका जो एडमिशन होगा वो कैंसिल हो जाएगा। अब आप नेक्स्ट लाइन में देखते हैं, यहाँ पर जब भी आप रिपोर्ट करेंगे College में उसके बाद आपको एक एडमिशन स्लिप मिलेगी, तो वो आप ज़रूर से ले लें, अन्यथा ऐसा आपको पता नहीं चलेगा कि आपका एडमिशन हुआ है कि नहीं हुआ। एडमिशन स्लिप मिलने के बाद आप अपना एडमिशन स्टेटस चेक कर सकते हैं। उसके बाद हम थर्ड लाइन पर आते हैं। यहाँ पर ये लिखा है कि आपको College में रिपोर्ट करना है, जो भी आपको College मिला है आपको सिर्फ अपने TC और Migration ओरिजिनल सबमिट करने हैं। उसके अलावा आपको अपने कोई भी डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करने हैं, जैसे 10th की मार्कशीट, 12th की मार्कशीट और आपका आय निवास प्रमाण पत्र, जात निवास पर निवास प्रमाण पत्र, ये सब चीज़ें आपको कुछ भी सबमिट नहीं करनी है। उसके बाद आप अपना जो भी allotment letter है उसका प्रिंट निकाल लेंगे, आप अपने TC रख लेंगे, Migration रख लेंगे, 10th की मार्कशीट, 12th की मार्कशीट, ये सब ले जाके अपने College में आप दिखा देंगे। और ध्यान रखिएगा सिर्फ आपको TC और Migration ही सबमिट करना है College में। ये थी आपकी पूरी फार्मेसी की अलॉटमेंट की प्रोसेस। इसके बाद यदि जिन बच्चों का अलॉटमेंट में नाम नहीं आया Round 1 में, वो राउंड 2 के लिए अप्लाई कर सकते हैं। धन्यवाद।